तो दोस्तों आज है सेवेंथ अगस्त 2022, कल एट अगस्त मंडे से एक नया ट्रेडिंग वीक शुरू होने जा रहा है। जैसे कि लास्ट ट्रेडिंग वीक पे हमने देखा था मार्केट के अंदर थोड़ा बहुत एक परसेंट के आसपास ही रिकवर हुआ था, बट अल्टीमेटली मार्केट बहुत ही ज़्यादा वॉलिटिलिटी हमें देखने को मिला था। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ के ऊपर जो कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे मार्केट को ट्रिगर कर सकता है। उसी के साथ साथ अगर मार्केट के अंदर गिरावट होता है तो कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर्स के अंदर गिरने का बहुत ज़्यादा चांस है। अब चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट किए एक एक करके अपडेट मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहला अपडेट है दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है लास्ट एक महीने से हर बड़े छोटे मीडियोकर कंपनी का रिजल्ट आउट हो रहा है। तो आगे यानी अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे भी बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट कंपनीज का रिजल्ट आउट होने जा रहा है। जैसे कि उसके अंदर नाम शामिल है Bharti Airtel, Adani port, power grid, coal India, Eicher motor, Hindalco, Tata consumer, Divi's lab, Grasim industry, Hero MotoCorp, ONGC। ये कुछ बड़े इंपॉर्टेंट कंपनी जो कि NIFTY में आने वाला कंपनी है। उसी के साथ साथ कुछ और बड़े कंपनीज, मीडियोकर कंपनी जैसे कि एलआईसी हो गया, नैल्को हो गया, ठीक है, ये सारी कंपनीज, एमआरएफ हो गया, इंद्रप्रस्थ गैस हो गया, आईडीएफसी हो गया, ये सारी कंपनीज का भी रिजल्ट आउट होगा अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे। तो दोस्तों आप सिंपल चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, चैनल के साथ जुड़े रहना, हर एक क्वार्टर वन का रिजल्ट अपडेट आपको इसी चैनल के ऊपर मिल जाएगा। चलिए ये तो हो गया पहला अपडेट। अभी हम बात करेंगे दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट, वो है इंडिया का इन्फ्लेशन डेटा। जी हाँ दोस्तों, जो कि सीपीआई इन्फ्लेशन फॉर जुलाई, उसके साथ साथ इंडस्ट्रियल आउटपुट फॉर जून। तो यहाँ पे दो अपडेट आपको मिलेगा। कब मिलेगा? फ्राइडे के दिन। तो इंडिया का अल्टीमेटली जो सीपीआई इन्फ्लेशन है जुलाई का, उसके साथ साथ जो इंडस्ट्रियल आउटपुट है जून का, जो इन्फ्लेशन यहाँ पे रेज होगा उसका अपडेट आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों जो फोरकास्ट किया गया है कि ऑलमोस्ट इस बार 6.7% के आसपास इन्फ्लेशन बढ़ सकता है, जो कि लास्ट टाइम भी हमने देखा था काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था, करीबन सेवन परसेंट, एक बार तो आया था सेवन पॉइंट एट परसेंट के आसपास। तो ये तो हो गया दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट जो कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पर आपको देखने को मिलेगा। उसी के साथ साथ दूसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ना ही सिर्फ यहाँ पे इंडिया के इन्फ्लेशन जो डेटा है वो आउट होगा, उसी के साथ साथ यूएस का भी इन्फ्लेशन डेटा आउट होगा, जो कि पूरा का पूरा ग्लोबल मार्केट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि लास्ट टाइम हमने देखा था यूएस का जो इन्फ्लेशन लास्ट 40 साल में सबसे ज़्यादा बढ़ चुका था और जो परसेंटेज आया था 9.1% के आसपास। तो इस बार भी जो एक्सपर्ट का कहना यह है कि इस बार थोड़ा बहुत कम हो सकता है, बट अल्टीमेटली उसी के आसपास आ सकता है, ऑलमोस्ट 8.6 से लेके 9% के आसपास, जो कि यूएस के अंदर इन्फ्लेशन बढ़ सकता है। सिर्फ और सिर्फ यूएस नहीं, उसके साथ साथ हमारे पड़ोसी मुल्क यानी चाइना का भी इन्फ्लेशन जो डेटा है वो रिलीज़ करेगा वेडनेसडे। तो वेडनेसडे और फ्राइडे पूरा ग्लोबल मार्केट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली यूएस का जो इन्फ्लेशन डेटा रिलीज़ होगा वो तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे नोटिस करना पड़ेगा। उसके साथ साथ ऑब्वियसली इंडियन का जो इन्फ्लेशन डेटा रिलीज़ करेगा फ्राइडे के दिन वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें दोस्तों, एक गुड न्यूज़ भी है इतना सारा नेगेटिव न्यूज़ के साथ साथ कि F I S, F I S जहाँ पे हमने देखा था लास्ट सात आठ महीने से लगातार सेल करता हुआ नजर आया था इंडियन इक्विटी मार्केट के अंदर। फाइनली दोस्तों अगस्त के फर्स्ट वीक में हमने देखा यहाँ पे एफ I S का जो सेलिंग प्रेशर को छोड़ के बाइंग प्रेशर हमें देखने को मिला और कोई छोटा मोटा अमाउंट नहीं, लगभग सात हज़ार करोड़ का शेयर परचेस किया पूरा का पूरा फर्स्ट वीक में, मतलब अगस्त के महीने पे अभी जब तक हुआ है, देखिए फिफ्थ अगस्त तक। नेक्स्ट अगर हम बात करें उसको थोड़ा सा यहाँ पे एडजस्ट करने के लिए डी I S ने लगभग सत्रह सौ छियासठ करोड़ का शेयर यहाँ पे सेल किया। तो ये एक बहुत बड़ी अपडेट है कि एफ I S ने जहाँ पे हमने देखा था लगातार सेलिंग प्रेशर देखने को मिला था इंडियन इक्विटी मार्केट के अंदर, वही आज की दिन पे सीधा सीधा बायर्स बन चुका है इंडियन इक्विटी, इक्विटी मार्केट के अंदर। तो ये काफ़ी अच्छी अपडेट है। अब चलिए मैं आपको थोड़ा सा ग्लोबल मार्केट का भी डेटा दे देता हूँ। जैसे कि लास्ट डे फ्राइडे के दिन यूएस का most important index Dow Jones के अंदर हमें थोड़ा बहुत पॉजिटिविटी देखने को मिला। एट the end देखिए शुरुआत के समय पे काफ़ी नेगेटिव था, एंड के समय पे थोड़ा बहुत हमें रिकवरी देखने को मिला, बट अल्टीमेटली यूएस मार्केट भी अभी काफ़ी वॉलेटाइल हमें देखने को मिला। तो Nasdaq के अंदर देखिए आधा परसेंट की गिरावट रहा, यानी टेक सेक्टर या आईटी सेक्टर के अंदर आगे गिरने का बहुत ज़्यादा चांस है। उसी के साथ साथ अगर हम बात करें यूरोपियन मार्केट, तो देखिए European market last day Friday के दिन काफ़ी नेगेटिव में क्लोजिंग दिया। हर एक इंडेक्स यहाँ पे आपको नेगेटिव में नजर आएगा। इवन I B X thirty five के अंदर भी कोई बहुत बड़ा तेज़ी या पॉजिटिव देखने को नहीं मिला। उसी के साथ साथ दोस्तों nifty फिफ्टी का जो फ्यूचर है, जैसे आपको मालूम है जैसे ही मार्केट क्लोज हो जाता है इंडियन मार्केट, उसके बाद फ्यूचर ओपन होता है। तो देखिए nifty फिफ्टी फ्यूचर जो कि लास्ट डे क्लोजिंग हुआ था थोड़ा बहुत नीचे, मतलब जहाँ पे nifty का क्लोजिंग प्राइस था लास्ट डे सत्रह हज़ार तीन सौ सत्तानबे पॉइंट पे, उसके ठीक नीचे क्लोजिंग हुआ था nifty फिफ्टी फ्यूचर यानी सत्रह हज़ार तीन सौ बिरासी पॉइंट पे, यानी थोड़ा बहुत कमजोरी हमें फ्यूचर के अंदर भी देखने को मिला। और उसके पीछे जो मेन रीज़न है आज की डेट पे, जैसे कि आपको मालूम होगा चाइना और ताइवान को लेकर जो टेंशन चल रहा है, उसके साथ साथ दोस्तों लगातार हमने देखा यूएस का स्टेटमेंट भी दिया है, जो कि कुछ दिन पहले हमने देखा था यूएस का एक बहुत बड़ा स्पीकर पलोसी, नैन्सी पलोसी, इन्होंने विजिट किया था ताइवान। उसके बाद से हमने देखा चाइना का जो ये सारे मूवमेंट हमें देखने को मिला था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्या लिखा हुआ है, China actions around Taiwan proactive irresponsible say White House. तो यहाँ पे लगातार हमने देखा यूएस की तरफ से भी स्टेटमेंट दिया है, जैसे कि यहाँ पे आप देखिए China Taiwan tension live update, China and Taiwan navy boats stay close to stunt medium line. तो बेसिकली दोस्तों यहाँ पे काफ़ी माहौल बन चुका है वॉर का, फिर से एक वॉर को लेकर हम झेल रहे हैं, अब दूसरा वॉर यहाँ पे आने की यहाँ पे कतार में आ चुका है, तो अब यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, क्योंकि मार्केट यहाँ पे ये सब चीज़ का कोई भरोसा नहीं है, तो हमेशा आपको प्रिपेयर भी होना चाहिए। ये तो सारा होगा न्यूज़ का सिलसिला। अभी हम बात करेंगे दोस्तों टेक्निकल चार्ट पैटर्न के ऊपर बेस करके आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है मार्केट। तो दोस्तों सारे व्यूअर्स को मैं अभी रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ अभी ध्यान से नोटिस करना। अभी जो जो पॉइंट या जो जो टॉपिक के ऊपर मैं बातचीत करूंगा उसको थोड़ा सा ध्यान से सुनना और ऑब्जर्व करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है आपके लिए। तो देखिए लास्ट एक डेढ़ महीने पे हमने देखा था जब लास्ट टाइम जून के महीने पे मार्केट एकदम बॉटम टच किया था ऑलमोस्ट पंद्रह हज़ार एक सौ दो सौ पॉइंट के आसपास, nifty की मैं बात कर रहा हूँ। उसके बाद देखा था नेक्स्ट डेढ़ महीने के भीतर nifty के अंदर लगातार रिकवरी देखने को मिला और लास्ट दो तीन दिन में मार्केट का जो पोजीशन है यहाँ पे थोड़ा रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। कौन सा लेवल पे, जिसका नंबर निकल कर है सत्रह हज़ार पाँच।
का लेवल। अब ये लेवल दोस्तों NIFTY के लिए काफ़ी चैलेंजिंग हो सकता है। एक तो देखिए लगातार एक महीने एक डेढ़ महीने रिकवर होने के साथ साथ NIFTY का जो आर एस आई इंडेक्स वो देखिए 75 पॉइंट समथिंग ऑलमोस्ट 76 के आसपास निकल के आ रहा है, जो कि आज के दिन पे ओवरबॉट जोन क्रॉस करके काफ़ी ऊपर तक पहुंच चुका है, जो कि हमेशा के लिए दोस्तों चाहे कितने भी बड़े इंडेक्स क्यों ना हो, चाहे कितने भी बड़े कंपनी का शेयर क्यों ना हो, हमेशा के लिए ओवरबॉट या ओवरसोल्ड जोन पे नहीं रह सकता। उसी के साथ साथ दोस्तों ये सारे नेगेटिव न्यूज़ भी है, तो अल्टीमेटली अगर हम बात करें मार्केट के अंदर थोड़ा स्ट्रगल आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि इसी पर्टिकुलर लेवल पे इसके पहले भी हमने देखा था मार्केट काफ़ी स्ट्रगल कर रहा था, मतलब NIFTY काफ़ी स्ट्रगल कर रहा था। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो 17,400 के अराउंड लास्ट डे क्लोजिंग दिया था, इस पर्टिकुलर लेवल को आप थोड़ा सा पहले जाके ऑब्जर्व कीजिए। यहाँ पे देखिए जहाँ पे बहुत बार रेजिस्टेंस फेस किया था, इस पर्टिकुलर लेवल को आप थोड़ा ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए। देखिए इस पर्टिकुलर लेवल पे बहुत बार रेजिस्टेंस फेस किया था, ठीक है। इसके पहले की मैं बात कर रहा हूँ, लगभग चार पाँच बार तो आराम से किया था। तो जिस वजह से इस लेवल पर यानी 17,500 का लेवल ये क्रॉस करने में मार्केट को थोड़ा अभी टाइम देना पड़ेगा। अब बात करेंगे क्या अगर मार्केट के अंदर अगर गिरावट होता है या हाईली वॉलेटाइल मार्केट रहता है, क्या आपका आगे का रणनीति रहेगा। तो सिंपल सी बात है, सबसे पहली बात आपको पैनिक मत करना, पैनिक मत करना अगर मार्केट गिरावट भी होता है, क्योंकि इसके पहले भी हमने गिरावट देख चुके हैं, चाहे हम लॉकडाउन की बात करें, चाहे हम उसके भी काफ़ी पहले 2008 की फाइनेंशियल क्राइसिस की बात करें, और अगर हम बात करें लास्ट सात आठ महीने के जो मार्केट के अंदर तबाही हुआ, ये सारे गिरावट हमने देख चुका। साफ सफाई में पता है कि मार्केट के अंदर जैसे जैसे गिरावट होता है वो मार्केट के लिए एक अपॉर्चुनिटी बन जाता है, स्पेशली जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए। सिंपल बात है, इन हैंड कैश है, धीमे धीमे करके इन्वेस्ट कीजिए बड़े कंपनी के शेयर, ब्लू चिप शेयर में, जहाँ पे आपका पैसा सेफ रखेगा, जहाँ पे आपको लॉन्ग टर्म में अच्छा रिटर्न कमा के देगा। ये आपका अल्टीमेटली स्ट्रैटेजी होना चाहिए। बाकी अगर हम बात करें दोस्तों, खुद प्रॉपर स्टडी करना, एनालाइज करना, उसके बाद ही इन्वेस्ट करना। अब बात करेंगे कौन सा सेक्टर है जहां पे काफ़ी दबाव बन सकता है अगर मार्केट के अंदर करेक्शन हुआ तो। सबसे पहला एंड इंपॉर्टेंट सेक्टर यहाँ पे रहेगा obviously banking sector. Banking sector और उसके साथ साथ नॉन बैंकिंग को भी इंक्लूड कर सकते हो, क्योंकि ये सारे जो इन्फ्लेशन रेट जो बढ़ रहा है उसके साथ साथ जो लगातार हमने देखा हर एक देश का जो सेंट्रल बैंक द्वारा रेपो रेट को हाइक किया जा रहा है, उसका एक बहुत बड़ा एंड बहुत गहरा इंपैक्ट आएगा बैंकिंग और नॉन बैंकिंग सेक्टर के अंदर। ऑब्वियसली अगर ऐसे ही हर देश का जो सेंट्रल बैंक है रेपो रेट हाइक किया, ऑब्वियसली जो बैंक है या एन बी एफ सी उनका जो नॉर्मल इंटरेस्ट रेट है उसको भी इंक्रीज़ करना पड़ेगा, जैसे कि लास्ट टाइम भी हमने देखने को मिला था। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट सेक्टर रहेगा जो फाइनेंस सेक्टर। दूसरा जो इंपॉर्टेंट सेक्टर रहेगा ऑब्वियसली यहाँ पे आईटी सेक्टर। आईटी सेक्टर पीछे बहुत बड़ा रीज़न है, क्योंकि यूएस मार्केट के अंदर लगातार हमने देखा इन्फ्लेशन रेट बढ़ रहा है और उसको टक्कर देने के लिए रेपो रेट भी एकदम एग्रेसिव तरीके से इंक्रीज किया जा रहा है, तो उसका एक बहुत बड़ा इंपैक्ट हमें आईटी सेक्टर के अंदर देखने को मिलेगा। और अल्टीमेटली दोस्तों मेटल सेक्टर, तो ये तीन सेक्टर के अंदर अगर मार्केट गिरावट हुआ, ये तीन सेक्टर के अंदर आगे गिरावट होने का बहुत ज़्यादा चांस है। और बाकी अगर हम बात करें बाकी सेक्टर में भी थोड़ा बहुत यहाँ पे करेक्शन होगा, बट अल्टीमेटली ये तीन सेक्टर सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा मार्केट के अंदर। बाकी कोई भी अपडेट मुझे मिलेगा मैं फटाफट आपको वीडियो के साथ देता जाऊंगा। वीडियो के यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा।